मैं यह वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बना रही हूँ जिन्होंने सोच ही लिया है कि चाहे clerical जॉब मिल जाए, लेकिन हम Govt job में एक बार आ जाएं। तो पहली बात कि क्या कोचिंग लेना ज़रूरी है या ज़्यादा पढ़ना ज़रूरी है। दूसरा, अगर आप किसी सब्जेक्ट में वीक हैं तो क्या करें। तीसरा, अगर आपके पास कोचिंग के पैसे नहीं हैं तो क्या करें। करेंगे इसी बारे में बात। प्लीज़ इस ek sabak channel को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। मैं ये वीडियो लड़कों से बात करते हुए बनाऊंगी, बाकी ये वीडियो लड़का लड़की दोनों के लिए है। सबसे पहले तो आपके मन में यह होना चाहिए कि मुझे Govt job हासिल करनी ही है और आपके लेवल के जितने भी एग्ज़ाम के फॉर्म्स निकलते हैं उन्हें आप भरते जाओ। यानी छः सात फॉर्म भी आपने भर रखे हैं तो आप उसको भरते जाओ और यह सोच अपने मन में रखें कि मैं जो भी एग्ज़ाम देने जा रहा हूँ मुझे क्लियर करना ही है, क्योंकि पॉजिटिव सोचने से एक आ-, आपके मन में विश्वास आएगा। तो सबसे पहले तो सोशल मीडिया से बिल्कुल दूर हो जाओ। इंस्टाग्राम, फेसबुक ये सिर्फ टाइम पास और टाइम ख़राब करने के अलावा कुछ नहीं है। मोबाइल फ़ोन को भी पढ़ते समय साइलेंट मोड पर रखें। कोई भी चीज़ कोई आपको डिस्टर्ब करती है उसको दूर कर दें। पेपर यह सोच कर देने जाओ कि मुझे टॉप करना है। ऐसे करने से आप पहले दस में या पहले सौ में या पहले हज़ार में तो आ ही जाओगे। अपना कमरा जो पढ़ने का है वह शोर से दूर रखें। उसमें एक कार्डबोर्ड या एक ब्लैक बोर्ड रख लें जिस पर आपका अपना सिलेबस लिखा हो। हनी बी मधुमक्खी बन जाएं, जिसका मकसद होता है कि फूल से शहद लेना और वह लेकर रहती है। आप पहले यह देखो कि आप कोचिंग लेना चाहते हो या खुद पढ़ना चाहते हो। जो कोचिंग नहीं लेना चाहते उनका मैं आगे बताऊंगी। अगर आप कोचिंग लेना चाहते हैं तो जिस इंस्टीट्यूट से में आप लेना चाह रहे हैं तो क्या उसका नाम है, स्टूडेंट्स ने वहाँ से क्लियर किया है, उनकी जॉब लगी है, सब कुछ पता करने के बाद ही वहाँ अपनी कोचिंग फ़ीस दें। और कोचिंग में जो भी स्टडी मटेरियल आपको दिया जाता है उससे ज़रूर और ज़रूर पढ़ें। अगर कोचिंग नहीं लेना चाहते हैं, आप बहुत होशियार हैं, खुद पढ़ना चाहते हो, तो अच्छी स्टैंडर्ड की टेक्स्ट बुक्स जिनका नाम हो competitive exam के लिए, वो मार्केट से आप खरीदें, उनको पढ़ें। और जब भी आप पढ़ने बैठ रहे हों तो सिलेबस पर नज़र डालें।
सबसे पहले जिस सिलेबस को भी आप पढ़ रहे हो उसका जो आपको लगता है टफ लेसन है, पहले वो पढ़ें। इसलिए हमेशा एक घंटा पढ़ें, दस मिनट आराम कर लें, फिर मन करे तो एक कोई इजी टॉपिक भी उठा सकते हैं दूसरे सब्जेक्ट का। हमेशा बार बार आने वाले क्वेश्चंस पर ध्यान दें। उन चैप्टर्स को पहले पढ़ें जिनसे, जिनमें से बार बार क्वेश्चंस पढ़े पूछे जाते हैं। जिस कमरे में आप पढ़ रहे हैं वहाँ शांति होनी चाहिए। पानी की बोतल और गिलास साथ लेकर बैठें। ज़रूरी नहीं है कि सोलह घंटे सत्रह घंटे पढ़ना है। मैं तो कहूँगी आप चौबीस घंटे में से सात घंटे भी पढ़ लेते हैं तो बहुत और बहुत हैं। ज़्यादा पढ़ने से कुछ नहीं होता, ध्यान से पढ़ने से पढ़ाई होती है। किताबों के साथ समय नहीं बिताएं। अगर ध्यान से आप नहीं पढ़ रहे हैं तो आप अपना सिर्फ समय ख़राब कर रहे हैं। पढ़ने का मन नहीं है तो पढ़ाई छोड़ दो, उस समय तो छोड़ ही दो। किसी भी टॉपिक की तैयारी के बाद उसको रिवाइज़ करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 24 घंटे के अंदर अगर आपने रिवाइज़ नहीं किया तो 90 परसेंट आप अपनी पढ़ाई जो पढ़ा हुआ भूल जाएंगे, यह शायद आप नहीं जानते। जितना भी आप रिवाइज़ करोगे वह सब्जेक्ट आपके दिमाग में लंबे समय तक रिटेन हो जाएगा। एक ऑडियो टेक्निक होती है, मतलब इम्पॉर्टेंट डेट्स, इम्पॉर्टेंट फार्मूलाज अपने मोबाइल में आप अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड कर लो, और आप कोई भी काम कर रहे हो तो आप अपनी रिकॉर्ड की हुई बात को सुन सकते हैं। इससे आपका रिवीजन होता रहेगा। और अब मैं आपको बताती हूँ, एक होता है मॉक टेस्ट। पाँच से दस साल पुराने क्वेश्चन पेपर उठा लो, उन्हें रिवीजन करो, पेन और पेपर्स अपने पास रख लो। हर सब्जेक्ट के कौन से रिपीटेड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कौन से टॉपिक पूछे जा रहे हैं, वो पेपर्स पे आप लिखते जाओ। जब फाइनल एग्ज़ाम का टाइम आएगा तो सबसे पहले आप हर हफ्ते मॉक टेस्ट लो, फिर हर रोज़ मॉक टेस्ट लो। उससे क्या होता है, आपकी स्पीड आपको पता चलेगी कि, कि मैं कितनी समय में कितना पेपर कर पाया और क्या आप नहीं कर पाए वो भी आपको पता चलेगा। टाइम टेबल के हिसाब से मत पढ़ो कि इतने घंटे यह करना है, इतने घंटे यह पढ़ना है। नहीं, ऐसा रूटीन बनाओ कि मुझे इंग्लिश का यह टॉपिक आज ख़त्म करना है, चाहे उसमें दो दिन लग जाएं, लेकिन पहले यह टॉपिक ख़त्म करना है। जो वो पढ़ो, वो पढ़ाई करो जितना एग्ज़ामिनर पूछने वाला है। बस पढ़ते ही मत जाओ। जो भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो उसका सिलेबस और पैटर्न पता होना चाहिए। हर एग्ज़ाम में जितने भी मैंने आपको बताया पहले कि फॉर्म्स भरने हैं, हर एग्ज़ाम में उन्नीस बीस का ही फ़र्क होता है। सबका सिलेबस और पैटर्न तकरीबन सेम ही होता है। पैटर्न मतलब कि कितने क्वेश्चन आने हैं, कितना समय मिलेगा पेपर देने के लिए, सही होने पर कितने मार्क्स मिलेंगे और गलत होने पर कितने मार्क्स काट लिए जाएंगे। किसी के कहने पर मत चलो कि सुबह जल्दी उठकर पढ़ो या रात को जब शांति होती है तब पढ़ो। जो आपको ठीक लगता है वैसे पढ़ो। अगर दो दोस्त मिलकर पढ़ सकते हो तो बहुत अच्छा, इससे बहुत अच्छी तैयारी हो सकती है। कोई टॉपिक आपका अच्छा हो सकता है, कोई टॉपिक आपके दोस्त का अच्छा हो सकता है, तो दोनों एक दूसरे की हेल्प कर सकते हो। और जब आप पेपर देने जाते हो तो पेपर शुरू हो, होते ही, मतलब जब उसकी बेल होने वाली है उससे पहले ही अपनी घड़ी उतार कर आंसर शीट के पास रख लो, ताकि आपकी नज़र आपके टाइम पर पड़ती जाए रहे। क्योंकि अगर मैंने आपको एक clerical exam के लिए बता रही हूँ, उसमें तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस ही आने हैं, तो मतलब उसमें चार आंसर्स आपको दे ही रखे होंगे, तो इसलिए मैं कह रही हूँ ताकि आपकी घड़ी पर ध्यान रहेगा तो आपको टाइम का पता चलता रहेगा। आपने कभी कबूतर को देखा है? वो हवा में उड़ता है और एक एक तिनका उठा कर लाता है और एक एक तिनके को रखता जाता है। उसे पता है कि उसने, वो बहुत मेहनत करता है, हवा में उड़ता है, एक तिनका लाता है, फिर रख देता है, हवा में उड़ता है, एक तिनका लाता है और रख देता है, क्योंकि उसे घोंसला बनाना है और वह घोंसला बनाकर रहता है। तो आपको भी वही स्ट्रेटजी पर चलना है कि मुझे गवर्नमेंट एग्ज़ाम क्लियर करना ही है। बाकी अगर आप कोचिंग ले, लेना चाहते हो पर पैसे नहीं हैं तो भी कोई बात नहीं, इंटरनेट पर बहुत सारी वीडियोज़ हैं चैप्टर वाइज, कोई भी सब्जेक्ट कोई भी टॉपिक आप टाइप करो आपको मिल जाएगा। बार बार किसी के कहने पर किताब मत बदलो कि कोई कहता है यह किताब ले लो इस राइटर की, जो भी आपके पास किताब है बहुत है। आपके सिलेबस का टॉपिक उस किताब में होना चाहिए। तीन किताबें बदलने से अच्छा है कि आप एक ही टॉपिक को तीन बार पढ़ लो। अगर यूट्यूब से भी पढ़ते हो तो आप एक बात समझो कि यूट्यूब में भी समझाया जाता है। अगर आपको समझ आना होगा तो वीडियो से भी आ जाएगा, कोचिंग में भी आपको समझाया ही जाता है। जब भी पढ़ने बैठते हो तो अपने नोट्स बनाओ, मतलब अपने हाथ से एक पेपर पर लिखते जाओ, बेशक सुंदर राइटिंग ना हो पर ज़रूरत पड़ने पर आपको आपका लिखा हुआ समझ आना चाहिए। अगर आप किसी सब्जेक्ट में कमज़ोर हैं तो सबसे पहले उसकी पढ़ाई करो। अगर यह सोच दिमाग से निकाल लो, यह सोच दिमाग से निकाल लो कि सभी काम पैसों से ही होते हैं। देखो, सबके पास पैसे नहीं होते।
आज कई लोग जो बड़ी पोस्ट पर पहुँचे हैं, वो मेहनत करके ही पहुँचे हैं। उन्होंने अपना मकसद ही नौकरी हासिल करना बना लिया था, बस। बाकी अगर पहले अटेम्प्ट में भी आप क्लियर नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, जो भी आपने आठ दस फॉर्म भर रखे हैं, बस आप फॉर्म निकलते हैं भरते जाओ, अपने लेवल के जो फॉर्म्स हैं आप भरते जाओ। पढ़ाई पर की गई मेहनत कभी ख़राब नहीं होगी। अगर क्लियर नहीं हो पाया तो आपको इतना तो समझ आ ही जाएगा कि कहाँ कमी रह गई, क्या सीखना बाकी है। बस अपना विश्वास बनाए रखें, अपने पर भरोसा रखें। अगर आपका मैथ्स, इंग्लिश कुछ भी वीक है, मानती हूँ, पर यह इम्प्रूव भी हो सकता है अगर उस पर मेहनत की जाए, ध्यान से पढ़ा जाए। कुछ पाने के लिए जुनून की ज़रूरत होती है। कोई टॉपिक एक बार में समझ नहीं आया तो दूसरी बार में समझ आएगा, तीसरी बार में समझ आएगा और आएगा ज़रूर अगर आप ध्यान दोगे तो। Practice makes a man perfect, ये लाइन आपने सुन रखी होगी। बस रोज़ पढ़ना है, पढ़ाई पर ही ध्यान देना है, जो पढ़ा है उसे रिवाइज ज़रूर करना है, तभी आगे बढ़ना है। बस इस बात का ध्यान करो और पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ। और फाइनल एग्ज़ाम आने से पहले पाँच दस साल पुराने टेक्स्ट पेपर्स पर काम करना शुरू कर दो, पढ़ना शुरू कर दो, मॉक टेस्ट करना लेने शुरू कर दो, उन्हें सॉल्व करना शुरू कर दो। टाइम सेट करो, देखो आपको समझ आएगा कि आप कितनी देर में आप पेपर कर पाए। सारी तैयारी होने के बाद पेपर जब आपके सामने आने वाला हो, जब आपके पेपर्स का टाइम आने वाला हो, तो नोट्स रिवाइज़ करो जो आपने, मैंने बताया था कि बनाए हैं। पहले हर हफ्ते अपना मॉक टेस्ट लो, फिर रोज़ टेस्ट पेपर सॉल्व करो, इससे आपका विश्वास बढ़ेगा। और अब जब जब आप फाइनल पेपर देने जाएंगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि आप पहली बार सॉल्व कर रहे हैं, आपका हाथ फ्लॉलेस चलेगा। बाकी जो टीचर्स अगर आपने कोचिंग ली है, आपको पढ़ा रहे हैं, आप उनसे भी कुछ पूछना चाहते हैं तो अपने सब डाउट्स क्लियर करो, ठीक है। और अगर आप कोचिंग नहीं ले रहे हैं तो जो सीनियर्स हैं, मतलब जो आपसे बड़े हैं, उन्होंने एग्ज़ाम क्लियर करा है तो उनसे आप सलाह ले सकते हो, वो आपको बहुत अच्छा गाइड करेंगे। बस इतना ध्यान करो, यह समय और ये उम्र दोबारा नहीं आएगी, इसलिए एक बार मेहनत करके पढ़ लो, दोस्त रखो, बात करो, घूमो, सब कुछ करो, पर पढ़ना रोज़ ज़रूरी है। पढ़ाई के समय पढ़ाई और कुछ भी नहीं, और पढ़ाई वो भी ध्यान से। ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चंस clerical में आते हैं, उसके लिए बहुत कम समय मिलता है, तो पहले सब कुछ ध्यान से टिक लगाते जाओ, आखिर में देखो कि कितना समय बचा है, क्योंकि मैंने जब आपके पास समय नहीं रहेगा तो आप क्या करोगे, तुक्के ही मारोगे।
तो पहली बार आपको तुक्के भी मारने पड़े तो आप वो मारो, पर पेपर को छोड़कर नहीं आना है। अगर आप दोबारा मेहनत करते रहोगे तो दूसरी बार जब आप पेपर देने जाओगे तो यकीन मानो मेरी बात का, आपको तुक्के भी नहीं मारने पड़ेंगे। और जब भी आप ऑब्जेक्टिव पेपर शुरू करने लगे हो, जो आप clerical के लिए जा रहे हो, आपका पेपर शुरू हो गया है, तो सबसे पहले मैथ्स का पोर्शन अटैम्प्ट करो, फिर रीजनिंग का, फिर इंग्लिश का और फिर जीके का। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ इस ek sabak channel को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना फ्री है। Thanks for watching.